Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Rajasthan के इतिहास में हम लोग कर रहे हैं चैप्टर नंबर थर्ड के क्वेश्चन आंसर, जिसमें लास्ट वीडियो हमने किया था राजस्थान के प्रमुख त्योहार। तो यदि आपने नहीं देखा है तो लास्ट वीडियो देखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी आपके एग्जाम के लिए। सभी क्वेश्चन जो हैं वो हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पूरा चैप्टर जो है उसमें से एक एक लाइन जो है वो क्वेश्चन के फॉर्मेट में यहाँ पर लेकर आई हूँ। और ये आपका सेकंड पार्ट है इस चैप्टर का, और ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट हम करेंगे फोर्थ चैप्टर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राजस्थान के प्रमुख धर्म प्रधान मेले कहाँ लगते हैं? तो यहाँ पर कुछ धर्म प्रधान मेले जो हैं वह दिए गए हैं। तो पुष्कर जी का मेला जो है वह कहाँ लगता है? यह लगता है अजमेर में कार्तिक की पूर्णिमा को। नेक्स्ट शिवरात्रि का मेला जो है वह कहाँ लगता है? यह मेला सवाई माधोपुर में लगता है। नेक्स्ट है सालासर हनुमान जी का मेला जो है वह लगता है चूरू में। दधिमती माता का मेला जो कहाँ लगता है? नागौर जिले में। चार भुजा का मेला यह लगता है उदयपुर में। केला देवी का मेला लगता है करौली में। और भरतरी का मेला लगता है अलवर में। तो ये सभी धर्म प्रधान मेले हैं। तो एक बार दोबारा से देखिए, पुष्कर जी का मेला अजमेर में, शिवरात्रि का मेला सवाई माधोपुर में, सालासर हनुमान जी का मेला चूरू जिले में, दधी माता का मेला नागौर में, चार भुजा का मेला उदयपुर में, कैला देवी का मेला करौली में और भरतरी का मेला अलवर में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, आदिवासियों के प्रमुख मेले कौन से हैं? तो आदिवासियों के प्रमुख मेले कौन से हैं? वैनेश्वर का मेला डूंगरपुर में लगता है जो, और सहरियों का सीताबाड़ी मेला जो कि बारां जिले में लगता है। वैनेश्वर का मेला और सहरियों का सीताबाड़ी मेला, ये दोनों आदिवासियों के प्रमुख मेले हैं। प्रमुख लोक नायकों के मेले कौन से हैं? तो यहाँ पर सभी एक साथ लिख दिए गए हैं। लोक देवताओं के प्रमुख मेले, तेजा जी का मेला जो कि पर्वतसर नागौर में लगता है, रामदेव जी का मेला पोकरण के रुणेचा जैसलमेर में लगता है, पाबू जी का मेला जो है वो कोलूगढ़ कोलू फलौदी में लगता है, और गोगा जी का मेला जो कि ददरेवा चूरू में लगता है। ठीक है, तो ये सभी प्रमुख लोक नायकों के मेले हैं, याद रखिएगा। हम लोग पहले इनको कर चुके हैं, फिर भी यहाँ पर याद रखना है। तेजा जी का मेला पर्वतसर में, रामदेव जी का मेला पोकरण के रुणेचा में, पाबू जी का मेला कोलूगढ़ में और गोगा जी का मेला ददरेमा ददरेवा में। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, भारत में एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ है? भारत में एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ है? अजमेर पुष्कर में।
जीण माता का मेला कहाँ लगता है? जीण माता का मेला कहाँ लगता है? तो हर्ष और जीण, ये दोनों बहन भाइयों की वजह से यहाँ पर जीण माता का मेला जो है वह सीकर जिले में लगता है, रेवासा गांव में। दो बार लगता है, चैत्र और आश्विन माह की नवरात्र में, ठीक है। चैत्र और आश्विन माह की नवरात्र में जीण माता का मेला लगता है। कहाँ लगता है? सीकर जिले में। खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ है? खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ है? तो यह है सीकर जिले में। खाटू श्याम जी का मंदिर कहाँ है? सीकर जिले में। खाटू श्याम जी का मेला कब लगता है? तो सीकर जिले में यह मेला लगता है फागुन के शुक्ल पक्ष की दसवीं से द्वादशी तक। खाटू श्याम जी का मेला लगता है फागुन के शुक्ल पक्ष की दसवीं से द्वादशी तक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, डिग्गी के कल्याण जी का मेला कब लगता है? तो यह मेला जो है वह कब लगता है? यह श्रावण की अमावस्या को लगता है। कहाँ लगता है? टोंक जिले में लगता है, जयपुर से 75 किलोमीटर दूर। अगला है राजा भर्तरी की पत्नी का क्या नाम था? राजा भर्तरी की पत्नी का क्या नाम था? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, एग्जाम में आता है तो हमें नहीं याद रहता है। रानी पिंगला। राजा भर्तरी की पत्नी का नाम था रानी पिंगला। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, जैनों का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? जैनों का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? यह मेला है श्री महावीर जी का मेला, जो कि सवाई माधोपुर में लगता है। याद रखिएगा, जैनों का सबसे बड़ा मेला श्री महावीर जी का मेला है। श्री महावीर जी का मेला कहाँ और कब लगता है? तो मैंने बताया आपको कि सवाई माधोपुर में लगता है ये मेला। मेला कब लगता है? चैत्र की शुक्ल त्रयोदशी से लेकर वैशाख कृष्ण प्रतिपदा तक। चैत्र शुक्ल त्रयोदशी से वैशाख कृष्ण प्रतिपदा तक। अगला है ट्वेल्व क्वेश्चन, बसवा के किस व्यक्ति ने महावीर जी की प्रतिमा को सबसे पहले पहचाना और मंदिर बनवाने के लिए बहुत बड़ी रकम दान में दी थी? बसवा के किस व्यक्ति ने महावीर जी की प्रतिमा को पहचाना सबसे पहले और मंदिर बनवाने के लिए सबसे ज्यादा रकम जो है वह उसने दान दी? तो वह नाम है अमरचंद्र बिलाला। याद रखिएगा, अमरचंद बिलाला। नेक्स्ट है थर्टीन क्वेश्चन, करणी माता का मेला कहाँ लगता है? तो हम बहुत याद कर चुके हैं कि देशनोक बीकानेर में चैत्र एवं आश्विन नवरात्र को करणी माता का मेला लगता है। करणी माता किस राजघराने की कुल देवी हैं? तो यह बीकानेर के राठौड़ राठौड़ों की राजघराने की कुल देवी है। बीकानेर के जो राठौड़ हैं उन राजघरानों की देवी जो है वह कौन है? करणी माता।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, चूहों के मंदिर के नाम से जाना जाता है। किस मंदिर को जाना जाता है चूहों के मंदिर के नाम से? तो वह है जो कि देशनोक बीकानेर में है, करणी माता का मंदिर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, शीतला माता का मेला कब भरता है? शीतला माता का मेला कब भरता है? तो यह जयपुर में चैत्र कृष्ण सप्तमी और अष्टमी को भरता है। शीतला माता का मेला कब भरता है? चैत्र कृष्ण सप्तमी और अष्टमी को जयपुर में। शीतला माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? शीतला माता के मंदिर का किसने निर्माण करवाया? जयपुर के महाराजा माधव सिंह ने। जयपुर के महाराजा माधव सिंह ने शीतला माता के मंदिर का निर्माण करवाया। नेक्स्ट है, बैलगाड़ी मेले के नाम से कौन सा मेला है? बैलगाड़ी मेले के नाम से कौन सा मेला है? शीतला माता का मेला। शीतला माता को अन्य किन नामों से जाना जाता है? तो हम भी इनको पूछते हैं, लेकिन हम शीतला माता नहीं कहते हैं। तो चलिए देखते हैं। उत्तर भारत में शीतला माता को महामाई, पश्चिम भारत में माई अनामा और राजस्थान में क्या कहते हैं? सेड़ शीतला या सेडल माता। केला देवी का मेला कब लगता है? केला देवी का मेला चैत्र शुक्ल अष्टमी को लगता है, करौली में लगता है। ठीक है, केला देवी का मेला कब लगता है? चैत्र शुक्ल अष्टमी को। केला देवी के मंदिर के सामने हनुमान जी का मंदिर है, जिन्हें स्थानीय लोग क्या कहते हैं? तो सभी जानते हैं क्या कहते हैं, लंगूरिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी टू, कपिल मुनि का मेला कब भरता है? कपिल मुनि का मेला कब भरता है? यह मेला बीकानेर जिले के कोलायत में कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। कपिल मुनि का मेला जो है वह बीकानेर जिले के कोलायत में कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स कहाँ लगता है? तो इनका उर्स जो है वह अजमेर में लगता है, रजब माह की पहली से छठी तारीख तक। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स अजमेर में रजब माह की पहली से छठी तारीख तक लगता है। अगला है ट्वेंटी फोर क्वेश्चन, गरीब नवाज के नाम से जाने वाले ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत में कहाँ से आए थे? गरीब नवाज के नाम से जानने वाले ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत में कहाँ से आए थे? तो ये आए थे ईरान से। संपूर्ण भारत में मुस्लिम समुदाय का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? संपूर्ण भारत में मुस्लिम समुदाय का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो वह है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स। राजस्थान के आदिवासियों का कुंभ किसे कहा जाता है? तो आदिवासियों का कुंभ जो है वह किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है वैणेश्वर का मेला। कब लगता है? माघ पूर्णिमा में। कहाँ लगता है? डूंगरपुर जिले में।
गर्दभ मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? गर्दभ मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो यह मेला जो है वह जयपुर के पास भावगढ़ बंध्या गांव में आयोजित किया जाता है, जो कि गधों और खच्चर इनके लिए विख्यात है। ठीक है, तो गंधर्व मेला जो है वह कहाँ आयोजित किया जाता है? जयपुर के पास भावगढ़ बंध्या गांव में। तो यहाँ तक कंप्लीट होता है आपका चैप्टर। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, chapter number four. Thank you.